आज हम स्टार्ट करते हैं यूपी बोर्ड के इंग्लिश सब्जेक्ट का पोइट्री सेक्शन में, मतलब कविता वाले भाग में पहला पोएम स्टार्ट करते हैं the fountain. Fountains का मतलब होता है फव्वारा या फिर झरना भी इसको बोलते हैं। इसको राइट किए हैं James Russell Lowell ने, जो इसके कवि हैं, पोएट हैं, James Russell Lowell हैं। इस पोएम में कवि ने जो फाउंटेन है उसके गुणों को बताए हैं कि सूर्य के प्रकाश में फव्वारा कैसा रहता है, चंद्रमा के प्रकाश में कैसा रहता है और तारों के प्रकाश में कैसा रहता है, अंधेरे में कैसा रहता है और हर समय ये कैसा रहता है, इसके गुण क्या रहते हैं, उसका वर्णन किए हैं। और साथ में अंत में लास्ट में ये बताते हैं कि मैं भी इनके गुणों को अपनाना चाहता हूँ। इन्हीं सब बातों का जिक्र किए हैं। चलिए हम मेन पॉइंट पर चलते हैं। Central idea of the poem. Central का मतलब होता है केंद्रीय, आइडिया मतलब विचार, ऑफ the poem मतलब कविता, कविता का केंद्रीय भाव या विचार। जैसे यदि हम कोई कहानी पढ़ते हैं, दस पन्नों की कहानी है, तो इसमें यदि टीचर बोल दे कि इसको दो एक पेज में राइट करिए, तो जो जो मेन हेड पॉइंट रहेगा, जो जो मेन लाइन रहेगा, उसी को हम राइट करते हैं। तो वैसे ये भी है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। The fountain फवारा is very बहुत इंस्पायरिंग मतलब प्रेरणादायक, पोएम मतलब कविता है। फवारा बहुत प्रेरणादायक कविता है। The poet describe, poet मतलब कवि, describe वर्णन करते हैं the fountain फवारे का in three different aspects, different मतलब अलग अलग, एस्पेक्ट्स मतलब पहलुओं में। कवि फवारे का तीन अलग अलग पहलुओं में वर्णन करते हैं। इन द सनशाइन सूर्य के प्रकाश में, it bright यह चमकीला रहता है, ब्राइट का मीन्स चमकीला होता है, सनशाइन मतलब सूर्य का प्रकाश। एंड और अपवर्ड ऊपर की ओर, लीपिंग उछलता है, एंड ग्लिटरिंग शानदार रहता है। सूर्य के प्रकाश में यह चमकीला रहता है, उछलता है और शानदार रहता है। इन द मूनलाइट चंद्रमा के प्रकाश में, मूनलाइट मतलब चंद्रमा पर, it appears यह प्रतीत होता है स्नो बर्फ की तरह, वाइट मतलब सफ़ेद। चंद्रमा के प्रकाश में जो फवारा रहता है, इट फवारे के लिए आया, चंद्रमा के प्रकाश में यह बर्फ की तरह सफ़ेद दिखाई पड़ता है। एंड और स्वेज रिदमिकली, रिदमिकली मतलब लहराता है, लाइक मतलब तरह, फ्लावर्स मीन्स फूल, यह फूलों की तरह लहराता है। वेन जब द विंड रसेज, विंड मतलब हवा, रसेज मतलब बहती है, चलती है, जब हवा चलती है तो यह फूल की तरह लहराता है। फवारे की बात हो रही है। अंडर द स्टार लाइट तारों के प्रकाश में, it rises, under the star light तारों के प्रकाश में, it rises यह ऊपर उठता है। एंड और फॉल्स गिरता है लाइक स्प्रे, फुहार, स्प्रे मतलब होता है फुहार। तारों के प्रकाश में यह ऊपर उठता है और फुहार के रूप में गिरता है। मतलब जब झरना का यहाँ कभी वर्णन कर रहे हैं कि जब तारों की रोशनी रहता है तो फुहारा ऊपर की तरफ उठता है और नीचे गिरता है फुहार के रूप में। ऑल द टाइम, हर समय आप फुहारे को देखे भी होंगे यदि झरने के पास गए तो वो हमेशा सफ़ेद दिखाई पड़ता है। ऑल द टाइम हर समय इट इज़ चीयरफुल, यह प्रसन्नचित रहता है। चीयरफुल का मीन्स होता है प्रसन्नचित, और लाइवली मतलब जिंद जीवंत रहता है। हर समय यह प्रसन्नचित रहता है और जीवंत रहता है। ऑल द टाइम हर समय इट सीम्स यह प्रतीत होता है टू बी एस्पायरिंग, एस्पायरिंग मतलब ऊपर उठता है, हाइयर, हाइयर और ऊंचा एंड हाइयर, हर समय यह ऊपर से और ऊपर उठता हुआ प्रतीत होता है। द पोएट विशेष कवि की इच्छा है, विश मतलब होता है इच्छा। द पोएट विशेष कवि की इच्छा है टू लर्न सीखने की दीज क्वालिटीज इन गुणों की। कवि की इच्छा है इन गुणों की सीखने की। कौन कौन से गुण, गुण हैं? फ्रेशनेस ताजगीपन का, चेंज फिटनेस तंदुरुस्ती में बदलाव का, फिटनेस मतलब होता है तंदुरुस्ती, कॉन्स्टेंसी भक्ति की, एंड और एस्पायरिंग, एस्पायरिंग मतलब ऊपर उठने की, फ्रॉम द फाउंटेन फवारे की तरह। मतलब कवि की इच्छा है कि इन गुणों को अपनाएं, तंदुरुस्तीपन की, फिर ताजगीपन में बदलाव की, भक्ति की और ऊपर उठने की, उठने की फाउंटेन की तरह। अब सेंट्रल आइडिया के बाद आज हम स्टार्ट करते हैं अब पोएम पर, सीधे पोएम पर चलते हैं। इनटू द सनशाइन, सनशाइन मतलब सूर्य का प्रकाश होता है। इनटू द सनशाइन सूर्य के प्रकाश में, full of the light, full मतलब भरा रहता है, ऑफ द लाइट मतलब प्रकाश में। जो फव्वारा रहता है सूर्य के प्रकाश में, प्रकाश से क्या रहता है, भरा रहता है। लीपिंग उछलता है, एंड और फ्लैशिंग चमकता है, फ्रॉम मॉर्न, मॉर्न का मीन्स है मॉर्निंग मतलब सुबह, टिल मतलब तक, मॉर्निंग नाइट मतलब रात्रि तक। उछलता है और फ्लैशिंग चमकता है, फ्रॉम से मॉर्निंग टिल नाइट सुबह से लेकर रात। जो फव्वारा रहता है सूर्य के प्रकाश में, प्रकाश से भरा रहता है और सुबह से लेकर शाम तक उछलता है और चमकता है। इनटू द मूनलाइट चंद्रमा के प्रकाश में, मूनलाइट का मीन्स होता है चंद्रमा, चंद्रमा के प्रकाश में वाइटर देन स्नो, वाइट का कंपैरेटिव डिग्री है whiter, whiter than snow, snow का मतलब बर्फ, चंद्रमा के प्रकाश में बर्फ से भी ज़्यादा सफ़ेद रहता है। Waving so flower likes when the winds blow, वेविंग मतलब लहराता है, सो मतलब तरह फ्लावर फूल की तरह लहराता है। वेन जब द विंड्स ब्लो जब हवा बहती है, जब हवा बहती है फूल की तरह क्या करता है, लहराता है। इनटू द स्टार लाइट तारों के प्रकाश में, स्टार लाइट का मीन्स होता है तारों का प्रकाश। रशिंग चलता है इन स्प्रे मतलब फुहार के रूप में, तारों के प्रकाश में फुहार के रूप में चलता है। Happy at midnight, midnight का मीन्स होता है आधी रात, आधी रात में भी खुश रहता है। हैप्पी बाय डे दिन में भी खुश रहता है, मतलब फुहारा आधी रात में भी खुश रहता है और दिन में भी खुश रहता है। एवर इन मोशन, एवर मतलब हमेशा, इन मोशन मतलब गति में रहता, फव्वारा हमेशा गति में रहता है। ब्लिथसम प्रसन्नचित रहता है एंड चेरी आनंदित रहता है, हमेशा प्रसन्नचित रहता है और क्या रहता है, आनंदित रहता है। स्टील हमेशा क्लाइंबिंग चढ़ता है हेवनवर्ड स्वर्ग की तरफ। कभी यहाँ पर कल्पना कर रहे हैं कि जो फव्वारा होता है हमेशा स्वर्ग की तरफ चल ऊपर चढ़ता है। इसका मतलब ये फव्वारा जो हमेशा चलता रहता है, तो कवि का कहने का सेंस ये है कि हमेशा ऊपर स्वर्ग की तरफ चढ़ता रहता। नेवर अ वियरी, नेवर मतलब कभी नहीं, वियरी मतलब थकता, कभी थकता नहीं है। Glad of all weathers, glad का मतलब खुश रहता है, ऑल वेदर्स सभी मौसम में, सभी मौसम में फव्वारा खुश रहता है। स्टील सीमिंग बेस्ट, स्टील मतलब हमेशा, सीमिंग मतलब प्रतीत होता है, बेस्ट मतलब सबसे अच्छा, हमेशा सबसे अच्छा प्रतीत होता है। अपवर्ड ऊपर की तरफ और या डाउनवर्ड नीचे की तरफ। मोशन डायरेक्ट ऊपर की तरफ जो चलता रहता है फव्वारा या नीचे की तरफ जो चलता रहता है, मोशन मतलब गति ही इसका क्या है, आराम है, मतलब इसका जो गति है ये उसका गति ही उसका आराम है। फुल ऑफ नेचर, फुल मतलब भरा रहता है, नेचर मतलब प्राकृतिक, प्रकृति चीज़ों से भरा रहता है। नथिंग कैन टेम, नथिंग मतलब कोई भी, टेम मतलब पालतू, कोई भी पालतू नहीं बना सकता, फव्वारे को कोई भी पालतू नहीं बना सकता। चेंज्ड एवरी मोमेंट, चेंज का मीन्स बदलता रहता है, एवरी मोमेंट प्रत्येक क्षण, मोमेंट का मतलब क्षण या पल होता है, शॉर्ट टाइम, प्रत्येक पल बदलता रहता है। एवर तो भी द सेम, हमेशा सेम रहता है, समान रहता है, मतलब बदलते रहने के बावजूद भी हमेशा क्या रहता है, समान रहता है। सीजलेस एस्पायरिंग, सीजलेस का मीन्स होता है लगातार, एस्पायरिंग ऊपर उठता है, लगातार ऊपर उठता रहे। सीजलेस कंटेंट, लगातार संतुष्ट रहता है, कंटेंट का मतलब होता है संतुष्ट, लगातार संतुष्ट रहता है। डार्कनेस अंधकारपन में और या सनशाइन सूर्य के धूप में, दाई एलिमेंट अपने तत्व में रहता है, मतलब अंधकार हो या सूर्य का प्रकाश हो, हमेशा अपने असली गुणों में रहता है। ग्लोरियस फाउंटेन्स शानदार फवारे, लेट माय हार्ट बी, ग्लोरियस मतलब होता है शानदार, फाउंटेन मतलब फव्वारे, शानदार फव्वारे। लेट माई हार्ट मी, मेरे हृदय को होने दो। लेट का प्रयोग किसी भी कार्य को करने देने के केस में होता है। लेट माई हार्ट बी, मेरे हृदय को होने दो, फ्रेश ताज़ा, चेंजफुल बदलाव से भरा हुआ, कांस्टेंट स्थिर। तो यहाँ पर कवि की इच्छा है, फाउंटेन से बोल रहे हैं शानदार फव्वारे मेरे हृदय को होने दो, फ्रेश ताज़ा, चेंजफुल बदलाव से भरा हुआ, कांस्टेंट स्थिर, अपवर्ड लाइक दी, अपवर्ड मतलब ऊपर की तरफ, दी मतलब तेरे, तेरे तरफ ऊपर की तरफ क्या करता रहूँ, बढ़ता रहूँ। ये आपका क्या हुआ, पूरा explanation हुआ hindi में जी। इसको जितना अच्छे से आप वर्ड मीनिंग के साथ समझे रहेंगे उतना ही आपके लिए बेहतर रहेगा। और वीडियोज के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें।